तो करो या मरो, do or die Mahatma Gandhi ने दिया। उसके बाद तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा, give me a blood and I will give you freedom, ये सुभाष चंद्र बोस ने दिया था। इनकलाब जिंदाबाद, लॉन्ग लाइफ the revolution, ये शहीद भगत सिंह ने दिया था। उसके बाद सारे जहां से अच्छा हिंदू से तो हमारा, ये मोहम्मद इकबाल ने दिया था। सारे जहां से अच्छा हिंदू से तो हमारा, 894 क्वेश्चन है, ये किसने दिया था? मोहम्मद इकबाल, ठीक है। और 895 जनगण मन अधिनायक जय है, ये किसने दिया? राष्ट्रगान, राष्ट्रगान किसने दिया था? रविंद्रनाथ टैगोर ने। उसके बाद देश बचाओ देश बनाओ, ये किसने दिया था? नरसिम्हा राव ने, पीवी नरसिम्हा राव ने बोला देश बचाओ देश बनाओ। इनमें से एक क्वेश्चन जरूर किसी कंपटीशन में आता है, याद रखना। उसके बाद कम अधिक बातें कम, काम अधिक बातें कम, काम अधिक, ये बहुत डायलॉग है, काम अधिक बातें कम, ये संजय गांधी ने दिया था। उसके बाद स्वराज हमारा जन्म सिद्ध अधिकार है, Swaraj is my birth right and I shall have it, ये बाल गंगाधर तिलक ने दिया था। उसके बाद वंदे मातरम, ये किसने दिया था? बंकिम चंद्रा चटर्जी। वंदे मातरम है क्या? नेशनल सॉन्ग है, ठीक है। तो नेशनल सॉन्ग, राष्ट्रीय गीत जिसको बोलते हैं, वो वंदे मातरम है, बंकिम चंद्रा चटर्जी ने दिया। भारत छोड़ो, भारत छोड़ो आंदोलन किसने किसने शुरू किया? क्वाइट इंडिया, महात्मा गांधी ने। मारो फिरंगियों को, फिरंगी किसको बोलते हैं? अंग्रेज को, यानी ब्रिटिश लोग को। ये किसने दिया था? मंगल पांडे। जय जवान जय किसान, hail the soldier hail the farmer, ये किसने दिया था? लाल बहादुर शास्त्री ने। सत्यमेव जयते जो है ये किसने दिया था? सत्यमेव जयते इंदिरा गांधी ने दिया था, ठीक है। दिल्ली चलो, सुभाष चंद्र बोस। उसके बाद पुराना स्वराज, जवाहरलाल नेहरू। देश की पूजा ही राम की पूजा है, ये किसने दिया था? मदन लाल ढींगरा। का कर मत दो, कर मतलब समझते हो ना, कर पहले देना पड़ता था किसी भी काम के लिए, किसी भी कंपनी के लिए। आजकल जैसे जैसे टैक्स जिसको बोलते हैं, तो अंग्रेजों को देना पड़ता था। तो ये किसने बोला था? सरदार वल्लभ भाई पटेल। संपूर्ण क्रांति, जयप्रकाश नारायण। कश्मीर चलो, डॉक्टर मुरली मनोहर जोशी। जय जगत किसने बोला था? विनोबा भावे। साम्राज्यवाद का नाश हो, भगत सिंह ने बोला था, ठीक है। साइमन कमीशन वापस जाओ, ये किसने बोला था? लाला लाजपत राय। विजयी विश्व तिरंगा प्यारा, ये किसने दिया था? श्यामलाल, वो झंडा ऊंचा रहे हमारा, किसने दिया था? श्यामलाल गुप्ता। जय हिंद, ये किसने दिया था? सुभाष चंद्र बोस, जय हिंद बोले थे। हिंदी हिंदू हिंदुस्तान, ये किसने दिया था? हिंदी हिंदू हिंदुस्तान, भारतेंदु हरिश्चंद्र, ठीक है। वेदों की ओर लौटो, बैक टू वेदास, ये किसने दिया था? दयानंद सरस्वती। स्वामी दयानंद सरस्वती ने ये वेद की तरफ बहुत ही ज़्यादा फोकस किया था और आर्य समाज बनाया था। स्वामी विवेकानंद ने जो है कृष्णा मिशन चलाया था, ठीक है। तो आप याद रखो स्वामी दयानंद विवेकानंद में कंफ्यूजन की जरूरत नहीं है। आराम हराम है, कौन बोला? Jawaharlal Nehru. Cast off our laziness, सरफरोशी की तमन्ना अब हमारे दिल में है, देखना है जोर कितना अब हमारे दिल में है। राम प्रसाद बिस्मिल, ठीक है। Who lives India dies, जो भी इंडिया में रह रहा है वो मरेगा, जवाहरलाल नेहरू ने बोला था, ठीक है। सत्यमेव जयते, सत्यमेव जयते किसने बोला था? मदन मोहन मालवीया, ठीक है। ट्रूथ अलोन विन विन, तो आप देखते हो सत्यमेव जयते हर जगह लिखा होता है, तो ये किसने दिया था? मदन मोहन मालवीया। तो आप ये देख सकते हैं आप आसानी से। भारत छोड़ो आंदोलन महात्मा गांधी, जय जवान जय किसान लाल बहादुर शास्त्री, ये इंडिया पाकिस्तान वार में 1965 में दिया था। जय जगत ये विनोबा भावे, कर मत दो don't give tax, ये सरदार वल्लभ भाई पटेल, ठीक है। संपूर्ण क्रांति टोटल रिवॉल्यूशन जयप्रकाश नारायण ने दिया। विजयी विश्व तिरंगा प्यारा श्यामलाल गुप्ता काउंसलर थे। वंदे मातरम, वंदे मातरम ये बंकिम चंद्रा चटर्जी ने दिया। जनगण मन अधिनायक जो है रविंद्रनाथ टैगोर। उसके बाद साम्राज्यवाद का नाश हो भगत सिंह। उसके बाद Swaraj is my birth, self rule is my right, ये बाल गंगाधर तिलक ने दिया था। सरफरोशी की तमन्ना अब हमारे दिल में है, ये किसने दिया था? राम प्रसाद बिस्मिल। सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा इकबाल ने, अल्लामा इकबाल। उसके बाद Simon commission go back Lala Lajpat Rai ने बोला था। Who lives India dies Jawaharlal Nehru ने। उसके बाद a blow to the stick on my head will prove that the nail of casket British rule, ये किसने दिया था? लाला लाजपत राय। उसके बाद Muslim were foolish they demanded protection and Hindu were foolish they rejected that demand, तो ये किसने दिया था? अब्दुल कलाम आज़ाद, कि Muslim were foolish they demanded protection and Hindu were foolish they rejected demand. तो मुस्लिम ने जो डिमांड किया वो बेवकूफ़ थे जो है प्रोटेक्ट करने के लिए, प्रोटेक्शन के लिए अपने, और हिंदू बेवकूफ़ थे कि उन्होंने रिजेक्ट किया उनके डिमांड को। तो दोनों के दोनों बेवकूफ़ थे और दोनों के दोनों बेवकूफ़ हैं, तभी जो है क्या है राजनीति के चक्कर में आकर आपस में खून खराबा करते हैं। जय जवान जय किसान Atal Bihari Vajpayee. Don't take rest after your first victory because if you fail in second more lips are waiting to say that your first victory was just luck. तो याद रखना आप जो है कोई एक कामयाबी के बाद जस्ट रुक मत जाओ, क्योंकि रुकना आपको ये लोग जो है अपनी जुबान खोलने लगेंगे कि शायद ये लक से कामयाब हुआ है। दूसरी विक्ट्री भी हासिल करो, जबरदस्त। उसके बाद medicine for epilepsy neurological disorder, मिर्गी के लिए कौन सा जो दवा इस्तेमाल करते हैं तो है From which lichen, तो ये काई से जो है न्यूरोलॉजिकल जो एपिलेप्सी जिसको बोलते हैं मिर्गी की दवा, तो मिर्गी की दवा काई से कैसे, कौन सी काई है जिससे इस्तेमाल किया जाता है? तो ये जो है इस काई का नाम है पैरमेलिया। और काई आप जानते होंगे बारिश के दिनों में बहुत ही ज़्यादा नज़र आता है, ठीक है। तो काई आप सोचते होंगे किसी काम का नहीं है, लेकिन गॉड ने हर चीज़ को काम ही के लिए बनाया है, ठीक है। तो काई जो है एक मिर्गी की दवा में काम आता है। उसके बाद the first railway line in India was opened in which year? 1853। और कहाँ से कहाँ तक चलाया गया था रेलवे लाइन? आपको मालूम होना चाहिए कि मुंबई से जो है थाने तक। उसके बाद what is considered as the easily digestible source of protein, जो है सबसे अच्छा ईजिली डाइजेस्टेबल प्रोटीन कौन सा है? तो वेजिटेरियन के लिए अगर जो कोई प्रोटीन की ज़रूरत है जिसको और बहुत ईजिली डाइजेस्ट होना तो सोयाबीन खाया करे। तो अगर कोई वेजिटेरियन है तो ज़रूरी नहीं कि वेजिटेरियन रहेगा तो वो उसके अंदर प्रोटीन नहीं, प्रोटीन के लिए वो सोयाबीन खाया करे, बहुत ईजिली डाइजेस्टेबल है। और जो नॉन वेज हैं वो क्या है, ईजिली डाइजेस्टेबल नहीं है, उनके टाइम लगता है, उनको 8 से 12 घंटे लगेंगे उनको डाइजेस्ट होने में। उसके बाद which port specially developed for exporting iron ore to Japan, iron ore जो है जापान के लिए कौन सा पोर्ट जो है मशहूर है? तो याद रखना प्रदीप पोर्ट ये मशहूर है। वो जो है प्रदीप पोर्ट जो है ये उड़ीसा में है और ये बहुत ज़्यादा फेमस है। यहाँ से जो है आयरन ओर इंडिया में निकलता है और उसको जापान में सप्लाई किया जाता है। और ओर आपको मैंने पहले बता दिया कि ओर क्या है, ये मिनरल होता है जो ज़मीन के अंदर से निकालते हैं और उसको फिर प्रोसेस करके यूजफुल एलिमेंट में इस्तेमाल करते हैं। जैसे बॉक्साइट भी क्या है, एक ओर है, ठीक है। तो बॉक्साइट कैसा है, जिससे एल्यूमिनियम निकालते हैं। उसके बाद which is global biodiversity hotspot in India, तो कौन सा ऐसा गर्म गर्म जगह है बायोडाइवर्सिटी के लिए, वो वेस्टर्न घाट है। तो Himalaya, the Western Ghat, Indo Burma region, इसको बोलते हैं सुंडालैंड। तो निकोबार जो है, अंडमान निकोबार, हिमालय, वेस्टर्न घाट, इंडो बर्मा, ये जो है क्या होते हैं, यहाँ सबसे ज़्यादा जो है न्यूमरस एंडेमिक स्पीसीज पाई जाती हैं। जो भी यहाँ जो है, यहाँ क्या होता है, बहुत ही ज़्यादा वेस्टर्न घाट में क्या होता है, ग्लोबल बायोडाइवर्सिटी होती है। बायोडाइवर्सिटी मतलब जो है सबसे ज़्यादा ग्लोबली यहीं पे है, यही समझ लो क्या है, बायोडाइवर्सिटी के लिए सबसे ज़्यादा फेमस है वेस्टर्न घाट, अंडमान निकोबार। सबसे ज़्यादा फॉरेस्ट एरिया भी यहीं पे है, ठीक है। उसके बाद during which reign was Kalidas lived, किस राज्य में कालिदास रहते थे? चंद्रगुप्त 2, ठीक है, चंद्रगुप्त 1 नहीं। उसके बाद which transition metal is liquid state mercury metal such as caesium, gallium. तो याद रखना which transition metal in liquid state, कौन सा ऐसा मेटल है जो क्या होता है लिक्विड स्टेट में होता है, तो मर्क्यूरी होता है। मेटल है लेकिन कोई भी मेटल क्या लिक्विड स्टेट में नहीं होता जल्दी, हालांकि मर्क्यूरी मेटल होता है लेकिन लिक्विड स्टेट में होता है। सीजियम, गैलियम और रूबिडियम, ये भी थोड़ा सा जस्ट इनको गर्म कर दिया, सीजियम, गैलियम और रूबिडियम को थोड़ा सा गर्म कर दो, रूम टेम्परेचर से थोड़ा ज़्यादा कर दो, धूप में लेके चले जाओ, तो ये क्या हो जाते हैं, धूप में लेके चले जाओ तो ये क्या हो जाएंगे, मेल्ट कर जाएंगे। सीजियम, गैलियम एंड रूबिडियम, इनको अगर रूम टेम्परेचर से थोड़ा सा भी ज़्यादा गर्म कर दोगे तो ये मेल्ट हो जाएंगे। उसके बाद मर्क्यूरी अगर देखा जाए तो मर्क्यूरी अगर देखा जाए तो ये जो है नॉर्मली मेटल है और रूम टेम्परेचर पे ही ये क्या होता है, रूम टेम्परेचर पे ही ये जो है मेल्ट रहता है। और सीजियम, गैलियम, रूबिडियम ये थोड़ा सा रूम टेम्परेचर से ज़्यादा कर दोगे तो ये मेल्ट कर जाएंगे। उसके बाद a non metal which is in the form of liquid at room temperature, कौन सा ऐसा नॉन मेटल है जो रूम टेम्परेचर पर लिक्विड होता है, वो ब्रोमीन है। तो ब्रोमीन जो है वो क्या होता है, नॉन मेटल, ये नॉन मेटल है लेकिन ये रूम टेम्परेचर पर लिक्विड होता है। आयोडीन है जो नॉन लस्ट्रस नॉन मेटल है। आयोडीन जो है ये लस्ट्रस है। आयोडीन क्या है, देखो नॉन मेटल है लेकिन ये क्या होता है, लस्ट्रस है, बहुत ही ज़्यादा चमकदार है। ग्राफाइट जो है, ये सब जानने की चीज़ें हैं कि ग्राफाइट बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है फिजिक्स के लिए और केमिस्ट्री साइंस के लिए खासकर gk. ग्राफाइट एक एलोट्रोप्स है कार्बन का जो नॉन मेटल है लेकिन गुड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी है। तो ऐसे ऐसे कुछ एक्सेप्शन है जिनको आपको याद रखना चाहिए। ब्रोमीन जो है वो कैसा है, जो रूम टेम्परेचर पर लिक्विड होता है, नॉन मेटल है। और मेटल में अगर देखा जाए तो मर्क्यूरी है, तो मर्क्यूरी जो है मेटल है लेकिन क्या है, रूम टेम्परेचर पर क्या है, जो है लिक्विड है। तो ये सारी चीज़ें बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी हैं। Which metal is poorest conductor of electricity, कौन सा मेटल जो है सबसे बेकार, सबसे कम इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट करता है, वो है बिस्मथ एंड टंगस्टन। तो मेटल ही है लेकिन इस ये क्या है जो है, लेकिन इसके अंदर क्या होता है, इलेक्ट्रिसिटी पास बहुत कम होता है। उसके बाद which metal is the best conductor of electricity, आप जानते होंगे चांदी, सिल्वर। सिल्वर सबसे अच्छा कंडक्टर इलेक्ट्रिसिटी का होता है, ठीक है, इलेक्ट्रिसिटी का सबसे अच्छा सुचालक जिसको बोलते हैं वो सिल्वर है। Which non metal is the best conductor of electricity, कौन सा ऐसा नॉन मेटल है जो इलेक्ट्रिक, आप समझते होंगे कि नॉन मेटल सबके सब क्या होते हैं, इलेक्ट्रिसिटी के कंडक्टर नहीं होते हैं, लेकिन एक नॉन मेटल ऐसा है जो बेस्ट कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी है, वो ग्राफाइट है, ग्राफाइट है। The highest biodiversity forest is tropical, highest biodiversity forest कौन सा है, ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट। उसके बाद in absence of ribosome in a cell which function does not take place, अगर राइबोसोम ना रहे तो कौन सा जो है, कौन सा फंक्शन नहीं होगा। अगर किसी सेल के अंदर राइबोसोम ना रहे, सोचो जरा, तो क्या होगा, तो कौन सा फंक्शन काम ही नहीं होगा, प्रोटीन सिंथेसिस।
प्रोटीन बनेगा ही नहीं, क्योंकि राइबोसोम क्या काम करता है, प्रोटीन को बनाता है। तो एक सेल एनिमल का सेल है, आप देखते होंगे इसके अंदर साइटोप्लाज्म, ठीक है, राइबोसोम्स, माइटोकॉन्ड्रिया, न्यूक्लियस, ठीक है, ये जो है कुछ लाइसोसोम, सेल मेम्ब्रेन, ये सारी चीज़ें कुछ होती हैं। तो राइबोसोम जो है are called cell structure that makes protein. तो राइबोसोम क्या होता है, एक सेल स्ट्रक्चर जो प्रोटीन के बनाने में काम आता है। और साइटोप्लाज्म होता है वो वेस्ट मटेरियल को हटाता है। याद रखना कि एक सेल के अंदर इतनी चीजें होती हैं। साइटोप्लाज्म क्या होता है, वेस्ट मटेरियल, जो बेकार मटेरियल होते हैं उनको हटाता है और शेप देता है किसी सेल को। फंक्शन ऑफ माइटोकॉन्ड्रिया आप जानते होंगे कि रिस्पायरेशन में काम आता है, इसको पावर हाउस बोलते हैं। फंक्शन ऑफ लाइसोसोम जो होता है वो डाइजेशन में काम आता है। तो ये सेल के अंदर होता है। उसके बाद to whom does the public accounts committee submit its report, जो है किसको जो है पब्लिक कमेटी जो है अपनी रिपोर्ट दर्ज करती है, the speaker of Lok Sabha. तो पब्लिक कमेटी क्या काम करती है, अगर कोई भी कंप्लेन करना होता है तो लोकसभा, स्पीकर ऑफ लोकसभा वहां पे अपनी बातें बताती है कि ये सही हुआ, ये गलत हो रहा है, ये राजनीति ये सही चल रहा है, ये गलत चल रहा है, देखते होंगे। और अभी फिलहाल जो है स्पीकर ऑफ लोकसभा कौन है, ओम बिरला, 19 जून से है, ठीक है, अभी जल्दी से। उसके बाद state of the main activity associated with the fold mountain, state of the main activity associated with the fold mountain, तो फोल्ड माउंटेन के नाम से कौन सा पुकारा जाता है, तो अर्थक्वेक यानी जो है भूकंप। Temporary hardness of water is due to the presence of which thing, temporary hardness जो है किसके वजह से होता है, कौन से एलिमेंट के प्रेजेंट के होने की वजह से होता है, मैग्नीशियम बाइकार्बोनेट। तो टेम्पोररी हार्डनेस जो होता है मैग्नीशियम बाइकार्बोनेट के होने की वजह से होता है। हुज टॉम is बीबी का मकबरा, बीबी का मकबरा जो है कब्र किसको बोलते हैं, औरंगजेब वाइफ, औरंगजेब की जो है वाइफ के मकबरे को क्या बीबी का मकबरा बोलते हैं। क्वेश्चन नंबर 938, गूगल। अब ये मैं बताने वाला हूं इसमें कि कौन सा, ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि कौन सी फेमस कंपनी इंटरनेशनल लेवल पे या इंडिया में कौन सी फेमस कंपनी है जिसका हेडक्वार्टर उसका कहाँ है, ठीक है, उसका जो है कोई उसका फाउंडर कौन है, उसके जो है उसका सीईओ कौन सा है, तो सारी बातें भी बताने वाला हूँ इसमें। तो 938 क्वेश्चन नंबर, गूगल, जो गूगल के बहुत सारे, गूगल क्रोम हुआ, मैप हुआ, डॉक्यूमेंट हो गया, ईमेल हो गया, सब गूगल का ही है, यूट्यूब भी गूगल का ही है, तो जानते होंगे। तो गूगल है कहाँ एक्चुअली, गूगल का फुल फॉर्म तो बता दिया मैंने, लेकिन गूगल का हेडक्वार्टर कहाँ है, कैलिफोर्निया यूनाइटेड स्टेट में है। और इसके जो है सीईओ है, जो है चीफ चीफ जो ऑफिसर ये कौन से हैं? ये सुंदर पिचाई हैं, ये 2015 से अभी तक हैं, 4 साल हो गए। उसके बाद इसके फाउंडर कौन से हैं? लैरी पेज और सेर्गेई ब्रिन, ये दो जो है इनके जो है फाउंडर्स थे। यूट्यूब कहाँ है भाई? जाहिर सी बात है यूट्यूब भी कैलिफोर्निया में ही है। और यूट्यूब के सीईओ कौन से? सुसान वुस्सिकी, ठीक है, ये भी 2014 से हैं। और इसके founder Jawed Karim, Steve Chen and Chad Hurley, ये तीन जो है तीन लोग इसको यूट्यूब को बनाए, यूट्यूब को फाउंड किए। उसके बाद फेसबुक कहाँ है? तो फेसबुक जो है ये भी Menlo Park California United State में है और इसके जो सीईओ जो है मार्क जुकरबर्ग। अब सोचो जरा, इसके फाउंडर जो है इसके जो है सीईओ के नाम से ज़्यादा फेमस है फेसबुक, तो मार्क जुकरबर्ग। और सीईओ के जो सीईओ जो है, सीईओ के जो पार्टनर हैं आप जो बोल सकते हो वो व्हाट्सअप है, सॉरी फेसबुक के जो पार्टनर है वो व्हाट्सअप है और इंस्टाग्राम है। तो कभी भी याद रखना व्हाट्सअप और इंस्टाग्राम ये दोनों दोनों किसके हैं, जो है डॉटर कंपनीज हैं किसके? फेसबुक के। तो जो मेन कंपनी होती है जो सब कुछ मैनेज करती है उसको बोलते हैं पेरेंट कंपनी। और डॉटर कंपनी क्या होती है? सब्सिडरीज कौन सी होती हैं? जो डॉटर कंपनी होती है जिसके जरिए हैंडल की जाती है। तो फेसबुक जो है किसको हैंडल करता है? व्हाट्सएप एंड इंस्टाग्राम को। और जो है देखा जाए गूगल किसको हैंडल करता है? तो जीमेल हुआ और यूट्यूब हो गया, इसका जो है ऑनर कौन है? ये जो है गूगल है। उसके बाद एप्पल, एप्पल आप जानते होंगे आईफोन, तो एप्पल जो है कैलिफोर्निया यूएस में ये भी है और इसके फाउंडर स्टीव जॉब्स हैं। तो Steve Jobs, Steve Wozniak and Ronald Wayne, ये तीन लोग हैं, लेकिन फाउंडर एप्पल के नाम से कौन जाना जाता है? स्टीव जॉब्स बहुत ज़्यादा जाना जाता है। हालांकि इसके जो सीईओ कौन है? टिम कुक, 2011 से। तो टिम कुक इतना ज़्यादा फेमस नहीं है जितना स्टीव जॉब फेमस है इन सब में। तो ज़रूरी नहीं है कि मतलब जो है कि जो ज़्यादा फेमस होता है वही उसका फाउंडर होता है, ज़रूरी नहीं है। उसके बाद सैमसंग, सैमसंग कंपनी किधर है? सियोल साउथ कोरिया में है। उसके बाद माइक्रोमैक्स, माइक्रोमैक्स कंपनी कहाँ है भाई? जाहिर सी बात है गुरुग्राम, यानी जो है आप गुड़गांव बोलते हैं उसको अभी, तो गुड़गांव दिल्ली के पास है, हरियाणा में है, तो माइक्रोमैक्स इंफॉर्मेटिक्स। उसके बाद नोकिया कंपनी कहाँ है? नोकिया कंपनी इस्पू में फिनलैंड में है और इसके जो सीईओ है राजीव सूरी। उसके बाद सुजुकी कंपनी कहाँ है? सुजुका एक प्रीफेक्चर जापान में है और इसका सिंबल आप देख ही सकते हैं कि सुजुकी कैसे डिनोट करते हैं। आप देखते हो कि सुजुकी गाड़ियाँ बहुत ही ज़्यादा चलती हैं और टिकाऊ गाड़ियाँ होती हैं, मैं एडवर्टाइज नहीं कर रहा हूँ। तो ये क्या है? जापान में है। उसके बाद ओसामू सुजुकी इसके फाउंडर हैं। उसके बाद मर्सिडीज बेंज, तो बेंज जो है उनका नाम है फाउंडर का। अभी पहले मर्सिडीज के नाम से पुकारी जाती थी, आज अभी मर्सिडीज बेंज के नाम से पुकारते हैं। तो लग्जरियस जो है गाड़ियाँ निकालता है। तो ये है स्टुटगार्ट जर्मनी में है, तो मर्सिडीज बेंज जर्मनी में है और इसके फाउंडर कार्ल बेंज हैं।
अब कुछ बातें और जान लो। वोल्क्सवैगन कहाँ है? जर्मनी में है। और इसके सब्सिडरीज मतलब क्या है, इसके डॉटर कंपनी वोल्क्सवैगन के बहुत ज़्यादा है। तो वोल्क्सवैगन बहुत बड़ा ब्रांड है, ठीक है। अगर देखा जाए तो उसकी कंपनी कौन सी है? ऑडी भी है, उसकी कंपनी सीट भी है, उसकी कंपनी स्कोडा भी है, डुकाटी भी है, लैम्बोर्गिनी भी है, पोर्शे भी है, ठीक है। तो ये बहुत ही ज़्यादा जो कंपनी से बड़ी बड़ी जो कार्स फेमस हैं वो सब के सब वोल्क्सवैगन की हैं। और ऑडी जर्मनी में है, सीएट स्पेन में है, स्कोडा जेट में है, डुकाटी फ्रांस में है, लैम्बोर्गिनी इटाली में है, और पोर्शे ये भी क्या है, जर्मनी में। और सब के सब बहुत ही ज़्यादा महंगी गाड़ियाँ हैं। तो ऑडी आप देखते ही होंगे कि जो है चार सर्कल जुड़े होते हैं एक दूसरे से, जर्मनी में है, और इसके फाउंडर ऑगस्ट हॉर्च हैं। उसके बाद BMW का फुल फॉर्म, तो BMW आप जानते होंगे ये कहाँ है, जर्मन में है, मुनिक जर्मन में है। तो ये मैं ही बोल रहा हूँ, BMW जो है ये आप जानते होंगे ये भी बहुत ही ज़्यादा फेमस कार है लग्जरियस के लिए, जो इंडिया के प्राइम मिनिस्टर को दी गई है BMW, ठीक है। तो याद रखना BMW जो है कहाँ भाई, मुनिक जर्मनी में है, और इसके फाउंडर जो है फ्रांज जोसेफ पॉप उनका नाम है, ठीक है। उसके बाद फेरारी, तो फेरारी जो है ये कहाँ है, इटाली रोम में है, और इसके फाउंडर एंजो फेरारी। तो फेरारी जो है फेरारी उस फाउंडर के नाम पर है। उसके बाद ट्विटर जो है आप जानते होंगे कि जो है मल्टीमीडिया, अगर नॉर्मली देखा जाए सोशल मीडिया में सबसे ज़्यादा जो फेमस है सोशल मीडिया में फेसबुक, इंस्टाग्राम, सेलिब्रिटीज़ जो इस्तेमाल करते हैं या हाई अथॉरिटीज़ जो इस्तेमाल करते हैं वो ट्विटर है। तो ट्विटर जो है ये San Francisco California United State में ही है। उसके बाद सोनी, अब ये सोनी कहाँ है भाई, सोनी कंपनी जो है ये कहाँ है, ये मिनाटो सोनी सिटी में है, जो जापान में है, और ये 1946 में बनाई गई। अमेजोन जो वर्ल्ड शॉपिंग नंबर 1 आता है ऑनलाइन, तो ये अमेजोन वाशिंगटन, ये भी Washington DC United State America में है, और इसके CEO कौन से हैं, जेफ बेजोस, और फाउंडर भी जेफ बेजोस, ये दोनों सेम ही है, CEO और फाउंडर दोनों एक ही है। फिलिप्स कंपनी कहाँ है भाई, नीदरलैंड में है। उसके बाद फ्लिपकार्ट कहाँ है, बेंगलुरु में है, और इसके सब्सिडरीज मिंत्रा है और जबोंग है, याद रखना। उसके बाद मिंत्रा ये कहाँ है, बेंगलुरु में, कर्नाटक में, लेकिन जबोंग कहाँ है, गुरुग्राम हरियाणा में है, ठीक है। और parents of Myntra and Jabong is Flipkart, तो मिंत्रा और जबोंग जो है ये फ्लिपकार्ट की ही क्या है, सब्सिडरीज हैं। उसके बाद टाटा मोटर्स ये क्या है, पूरी टाटा मोटर्स ये कंपनी है और इसके बहुत सारी सब्सिडरीज हैं, याद रखना। तो टाटा मोटर, ये जैगवार हो गया, लैंड रोवर हो गया, ये सब क्या है, टाटा मोटर्स की ही सब्सिडरीज हैं, यानी टाटा मोटर इनको हैंडल करता है, सब कुछ मैनेज करता है, इनका ब्रांड अलग है, बात अलग है। तो ये मुंबई में टाटा मोटर्स और जो इसके फाउंडर JRD Tata, जिनको मालूम होना चाहिए कि इनको भारत रत्न मिला और इनको जो है नोबेल प्राइज भी मिला।
नहीं नोबेल प्राइज नहीं, भारत रत्न मिला। उसके बाद महिंद्रा, महिंद्रा जो है ग्रुप आप देखते होंगे फोर व्हीलर के लिए बहुत ज़्यादा फेमस है। तो महिंद्रा में जो है स्कॉर्पियो इसी का है। तो महिंद्रा जो है ये किधर है? मुंबई में इसका भी हेडक्वार्टर है। और ये सिंबल आप देख ही सकते हैं कि महिंद्रा का गाड़ी का ये सिंबल है। उसके बाद इसके जो फाउंडर है वो सब के सब एम से इनका नाम आता है, जेसी माही, केसी महिंद्रा और एमजी मोहम्मद। हालांकि इन्होंने क्या जो है नाम किसके नाम पर है ये गाड़ी, ये जो है ब्रांड नाम किसके नाम पर मौजूद फेमस है? केसी महिंद्रा के नाम पर। उसके बाद टीवीएस का हेडक्वार्टर कहाँ है भाई? चेन्नई में। और इसका फुल फॉर्म क्या है? टीवी सुंदरम। तो देखो अपने नाम पर ही इसने क्या रखा है, अपने नाम पर ही जो है टीवीएस चलाता है, उनके नाम पर ही टीवी सुंदरम नाम है, तो टीवीएस सुंदरम लिंगर ये जो फाउंडर इनके हैं। बजाज कहाँ है? पुणे में, बजाज कॉलेज भी है। तो सीईओ उनके कौन से हैं? राजीव बजाज, ठीक है, फाउंडर भी वही है राजीव बजाज, बजाज के पापा। उसके बाद हीरो, हीरो न्यू दिल्ली में, याद रखना हीरो और होंडा, ये होंडा अलग है, होंडा जापान का था और हीरो क्या है? दिल्ली का। तो हीरो का ये सिंबल है, ये टू व्हीलर बनाता है, न्यू दिल्ली में इसका हेडक्वार्टर। उसके बाद होंडा का सिंबल ये है, ये टू व्हीलर के लिए होंडा का है। और फोर व्हीलर के लिए आप देखते हो कि एच लिखा होता था, एच लिखा होता है, इसे एच लिखा होता है, ये होंडा, तो ये होंडा लिखा होता है एच। ये टोक्यो जापान में मिनाटो में है। रॉयल इनफील्ड जो है टू व्हीलर में बहुत ही ज़्यादा फेमस बाइक अगर देखा जाए 350 सीसी से बनाता है, तो रॉयल इनफील्ड का है, चेन्नई में है। यमहा बहुत ही ज़्यादा R15 इसकी फेमस है, तो यमहा कहाँ से है? यमहा RX 100 बहुत ज़्यादा फेमस था। इवाटा ये भी जापान का है, ठीक है। उसके बाद इन्फोसिस, इन्फोसिस कंपनी जो IT company बहुत ही ज़्यादा फेमस है, वो कहाँ है? बेंगलुरु में है। उसके बाद विप्रो कंपनी, विप्रो कंपनी कहाँ है? वो भी बेंगलुरु में है उसका हेडक्वार्टर। उसके बाद जावा मोटर्स, जावा मोटर्स जो है ये बुलेट को टक्कर देने वाला, लेकिन अभी क्या है बहुत ज़्यादा दिन तक बंद था, अभी चालू हुआ, तो चेक रिपब्लिक में है। उसके बाद जैगुआर, जैगुआर का अगर हेडक्वार्टर देखा जाए तो कहाँ है? यूनाइटेड किंगडम और इंग्लैंड में, कवेंट्री इंग्लैंड यूनाइटेड किंगडम में है, तो यानी यूके में है जैगुआर का हेडक्वार्टर। और अगर देखा जाए ये किसका सब्सिडरीज है तो टाटा मोटर का है। और इसका सीईओ कौन सा? राल्फ स्पेथ। उसके बाद माइक्रोसॉफ्ट कहाँ है? माइक्रोसॉफ्ट जो है आप जानते होंगे कि जो है सॉफ्टवेयर बनाने के लिए बहुत ज़्यादा फेमस है, तो वाशिंगटन यूनाइटेड स्टेट में है। और इसका फाउंडर कौन है? Bill Gates. हालांकि देखो अब माइक्रोसॉफ्ट जो है बिल गेट्स के नाम पे फेमस है, हालांकि देखा जाए कि पॉल एलन ये भी उसके फाउंडर है, लेकिन बिल गेट्स ज़्यादा फेमस है। उसके बाद वोडाफोन अगर देखा जाए तो वोडाफोन जो है वो गांधीनगर में है। गांधीनगर कहाँ है भाई? गुजरात में है। उसके बाद अभी देखते हैं कि वोडाफोन और आइडिया दोनों एक हो गए हैं। उसके बाद एयरटेल कंपनी कहाँ है भाई? एयरटेल कंपनी न्यू दिल्ली में है।
तो इसके जो है सीईओ कौन से है? गोपाल मित्तल, 2013 से हैं। और इसके जो है फाउंडर कौन है? सुनील भारती मित्तल। तो याद रखना, इसलिए एयरटेल भारती के नाम से आजकल जो है एयरटेल कंपनी अपने नाम को दे रहा है। एयरटेल भारती मतलब वो सुनील भारती के नाम आगे लगा हुआ है। उसके बाद ये इंटेल देखते होंगे, इंटेल, तो इंटेल कहाँ है? इंटेल कैलिफोर्निया यूनाइटेड स्टेट में है, ठीक है। उसके बाद डेल जो लैपटॉप बनाता है, Round Rock Texas United State में ये भी है। और इसके फाउंडर जो है माइकल एस डेल ही है, सीईओ और फाउंडर दोनों अपने नाम पर है। और लिनोवो, तो लिनोवो किधर है? वो हांगकांग में है। हांगकांग किधर है भाई? जापान में। हांगकांग किधर है? चाइना में। तो चाइना की बहुत बड़ी सिटी है, जो है सिटी है, फेमस सिटी है, तो वो लिनोवो वहीं पे बनता है ये लैपटॉप। उसके बाद HP मैंने बोला हेवलेट पैकार्ड, ठीक है, वो कहाँ है भाई? अल्टो कैलिफोर्निया, यहाँ भी है, वो भी लैपटॉप बनाता है। उसके बाद एसएस जो है ये ताइवान में है। उसके बाद एसर किधर है? न्यू ताइपाई सिटी ताइवान में है। तो एसएस और एसर ये दोनों के दोनों किधर हैं? दोनों के दोनों एसएस और एसर ये दोनों के दोनों किधर हैं? ताइवान की हैं ग्रुप। आप आसानी से याद रख सकते हो, ए फॉर ए से दोनों हैं और दोनों के दोनों ताइवान में है। तोशिबा, तोशिबा भी एक लैपटॉप बहुत फेमस हुआ लेकिन बहुत ज़्यादा नहीं चला, तो ये मिनाटो टोक्यो जापान में है। उसके बाद मास्टर कार्ड, मास्टर कार्ड जो है एटीएम, वो न्यूयॉर्क यूनाइटेड स्टेट में ही है। उसके बाद एडिडास, एडिडास जो है जर्मनी में है, उसका फाउंडर एडोल्फ डेसलर है। तो एडिडास का फुल फॉर्म है एडिडास, मतलब एडोल्फ डेसलर, ठीक है। और नाइक के जो है, नाइक जो है उसका हेडक्वार्टर किधर है? ये ओरेगन यूनाइटेड स्टेट में है। और एडिडास का है जर्मनी में है। और एडिडास का जो ये एडोल्फ डेसलर का जो भाई था रुडोल्फ डेसलर, इसने जो है पूमा, तो पूमा इसका ब्रांड है। तो दोनों एडिडास और पूमा दोनों भाई थे, दोनों का सेम क्वालिटी एक तरह से रहती है। ये दोनों के दोनों कहाँ है? जर्मनी में इनका हेडक्वार्टर होगा। और नाइक का यूनाइटेड स्टेट में है। कैनन देखा जाए टोक्यो जापान में है। कैनन जो कैमरे के लिए बहुत ज़्यादा फेमस है। प्रिंटर के लिए एप्सॉन, तो एक्सीडी और रिविजन ये कहाँ है? ये भी सुवा जापान में है। उसके बाद फूजी फिल्म, ये मिनाटो टोक्यो जापान में है, value for information Fuji film, ठीक है। उसके बाद निकॉन, निकॉन ये किधर है? ये मिनाटो टोक्यो जापान में है। तो ज़्यादातर जो कैमरा से रिलेटेड, ऑप्टिक्स से रिलेटेड जितनी भी कंपनीज है ज़्यादातर कहाँ है? जापान के अंदर है, या साउंड से रिलेटेड कोई भी। पैनासोनिक, पैनासोनिक जो है ये कहाँ है? ये भी जापान में है, कैडोमा। पूमा किधर होगा? जर्मनी में, मैंने बताया कि एडोल्फ डेसलर का भाई रुडोल्फ डेसलर। उसके बाद आईबीएम, आईबीएम किधर है? New York US United State of America में है। मैकडोनल्ड किधर है? ये भी यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका में है, ठीक है, शिकागो। उसके बाद केएफसी कहाँ है? ये भी यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका में है। इसका जो देखते हो कि ये सिंबल है, तो ये सिंबल इसलिए मैंने लिखा है ताकि आप आसानी से याद रख सकते हो, एक बार देखने के बाद फिर पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी। उसके बाद मित्सुबिशी, मित्सुबिशी के है, वो भी टोक्यो जापान में है। जो पजेरो यहाँ इंडिया में उसकी बहुत बहुत ज़्यादा फेमस है गाड़ी। उसके बाद नेसल, यह जो है वेवेरी स्विट्जरलैंड में है और ये भी ज़्यादा बहुत ज़्यादा फेमस है फूड के लिए। निसान जो है ये फोर व्हीलर है, ऑटोमोबाइल कंपनी, ये जापान की है। उसके बाद सिप्ला जो है कंपनी ये मेडिकल केयर के लिए है, तो मेडिसिन के लिए है, तो मुंबई में है और इसके फाउंडर क्या है, ख्वाजा अब्दुल हमीद। उसके बाद एशियन पेंट, ये भी मुंबई में है। एशियन पेंट जो पेंट के लिए बहुत ज़्यादा फेमस है। गोदरेज कंपनी अगर देखी जाए ये भी मुंबई में है और ये बहुत डिफरेंट मल्टी आइटम्स बनाती है। HCL किधर है, तो याद रखना HP और HCL दोनों में कंफ्यूज नहीं होना। HCL जो है ये नोएडा में है। उसके बाद आदित्य बिरला कंपनी ग्रुप जो है ये मुंबई में है और इसके जो है फाउंडर कौन है, सेठ शिव नारायण बिरला, जिनका आइडिया भी था, आइडिया कंपनी। उसके बाद अमूल, अमूल टेस्ट ऑफ इंडिया जिसको बोलते हैं, तो ये आनंद गुजरात में है। किसके लिए फेमस होगा, जाहिर सी बात है दूध के लिए, दूध से रिलेटेड आइटम के लिए, चूंकि गुजरात जो है इंडिया का नंबर 1, उसको मिल्क बॉल बोला जाता है गुजरात को। और वैसे भी वर्ल्ड में सबसे नंबर 1 पे मिल्क प्रोडक्शन के लिए कौन फेमस है, इंडिया। और इंडिया में कौन है, गुजरात। इसलिए अमूल कहाँ का होगा, जाहिर सी बात है गुजरात का ही होगा। अपोलो हॉस्पिटल किधर है भाई, चेन्नई में है और इसके जो है फाउंडर क्या है, प्रताप सी रेड्डी। अशोक लेलैंड ये चेन्नई में है और ये क्या बोलते हैं, हैवी व्हीकल्स बनाता है। उसके बाद L&T, Larsen and Toubro, Larsen and जो है टोब्रो, ये कहाँ, ये मुंबई में है इसका हेडक्वार्टर और ये कंस्ट्रक्शन कंपनी के लिए फेमस है, बताया मैंने। तो उसका पूरा पूरा नाम क्या है, हैनिक हॉलक लैर्सन और एक है सोरेन क्रिस्टन टोब्रो, तो ये इन दोनों को मिलाकर L&T बना दिए, ठीक है। रैनबैक्सी लेबोरेटरीज ये किधर फेमस है, ये गुड़गांव में है और इसके जो है फाउंडर कौन कौन से हैं, रणवीर सिंह और गुरुबाग सिंह, ठीक है, रैनबैक्सी। तो रैन मतलब रणवीर सिंह और गुरुबैक्स तो मतलब क्या है, गुरुबाग सिंह, ये दोनों मिलकर रैनबैक्सी ये जो है एक ब्रांड बना दिए। रिलायंस इंडस्ट्री किधर है भाई, ये मुंबई में है और इसके जो है इसके मेन फाउंडर कौन है, धीरूभाई अंबानी, जानते होंगे। CCD ये किधर है, बेंगलुरु में। ये मत समझना CCD ही एक है जो इंडियन है, इसमें ही हमें कॉफ़ी पीना चाहिए क्योंकि कम से कम इंडियन है, सपोर्ट करो। उसके बाद फाउंडर we Siddhartha, इसके जो फाउंडर हैं। उसके बाद हिमालय, हिमालय बेंगलुरु में है, तो हमें कोई भी सामान हिमालय के लेना चाहिए, बेंगलुरु में है। फाउंडर इसके एम मनाल है। उसके बाद डाबर, ये गाजियाबाद में इसका हेडक्वार्टर है। उसके बाद हिंदुस्तान यूनिलीवर, हिंदुस्तान यूनिलीवर जो है कंपनी, हिंदुस्तान आ गया ना, यूनिलीवर अलग है, हिंदुस्तान यूनिलीवर लिमिटेड जो है वो मुंबई में है और है किसका ये पेरेंट ऑर्गेनाइजेशन का यूनिलीवर है। और यूनिलीवर कंपनी कहाँ है, यूनाइटेड किंगडम में है, जो डव वो बहुत सारा चीज़ बनाती होगी, यूनिलीवर लिखा होगा था। तो यूनिलीवर जो है ये यूके का ब्रांड है। लेकिन अगर देखा जाए इसकी सब्सिडरीज डॉटर कंपनी कौन सी है, हिंदुस्तान यूनिलीवर।
ठीक है। उसके बाद which energy do not have the problem of pollution, कौन सा एनर्जी है जिसके पास कोई पोल्यूशन का प्रॉब्लम ही नहीं है भाई, वो है सन, आप जान ही सकते हैं। इसलिए हमें हर चीज़ को क्या करना चाहिए, सन से रिलेटेड करना चाहिए, सन से एनर्जी डेवलप करनी चाहिए, बहुत ही ज़्यादा फायदा होगा। और आगे चलकर शायद ऐसा लग रहा है कि ग्रीन एनर्जी ही डेवलप हो जाएगी। उसके बाद when the Madras state was renamed Tamil Nadu, Tamil Nadu का जो है मद्रास का तमिलनाडु नाम कब पड़ा, 1969 में। उसके बाद rotation of earth causes deflection of wind by which force, rotation of earth causes deflection of wind by which force, तो ये है Coriolis force, it is zero at equator. तो कोरियोलिस फोर्स जो होता है वो इक्वेटर पर क्या होता है, इक्वेटर पर जीरो होता है। Which air pollutant affect the nervous system of man, कौन सा एयर पोल्यूटेंट है जो नर्वस सिस्टम पे इफेक्ट डायरेक्ट डालता है, वह lead. Which union territory attained statehood in February 1987, कौन सा यूनियन टेरिटरी था जो स्टेटहुड बन गया, जो स्टेट बन गया था, प्रदेश बन गया था, गोवा। और गोवा जो है सबसे स्मॉलेस्ट स्टेट है इंडिया का। उसके बाद which article of constitution of India make specific mention of village panchayat, Article जो है इंडिया के आर्टिकल कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया में, भारत के संविधान में आर्टिकल 40 में क्या लिखा हुआ, किसके बारे में तवज्जो दिया गया है, तो विलेज पंचायत के बारे में। उसके बाद the earth surface is covered by the forest in percentage, earth जो है सरफेस जो है फॉरेस्ट से कितना परसेंट जुड़ा, कितना परसेंट घेरा हुआ है, 30% फॉरेस्ट है अर्थ पे। उसके बाद 70% क्या है, वाटर है। The first women president of Indian National Congress, Indian National Congress की सबसे पहली जो है वुमेन कौन थी, Sarojini Naidu. Which animal has a diet mainly consisting of bamboo, bamboo जो है कौन सा एनिमल जो ज़्यादातर खाता है बम्बू, उसका वो रेड पांडाज हैं। उसके बाद रियाल कहाँ कहाँ इस्तेमाल किया जाता है, तो रियाल जो है, रियाल के लिए ट्रिक अभी बताएंगे कहाँ कहाँ जो कंट्री में कौन सी कौन सी कंट्री में एक जैसे पैसे, एक जैसे मुद्रा इस्तेमाल किए जाते हैं, एक जैसी करेंसी इस्तेमाल किए जाते हैं। जैसे रियाल देखा जाए वो कहाँ कहाँ इस्तेमाल होता है, ओमान में, यमन में, सऊदी अरबिया, ईरान में। और इसका शॉर्ट ट्रिक आप ऐसे याद रख सकते हो, ओवैसी, तो ओमान, यमन, सऊदी अरबिया और ईरान, ठीक है। ईरान में ईरानियन रियाल और ओमान में ओमानी रियाल, उसके बाद यमन में यमनी रियाल और मोरक्को में मोरक्कियन रियाल इस्तेमाल किया जाता है। और टूनिसियन रियाल जो है इस्तेमाल किया जाता है तुनिसिया में। उसके बाद हेजाज रियाल इस्तेमाल किया जाता है, कतरी रियाल इस्तेमाल किया जाता है, सऊदी रियाल इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है। उसके बाद पैसो कहाँ इस्तेमाल किया जाता
अगला क्वेश्चन है पेसो। पेसो कहाँ कहाँ इस्तेमाल होता है? इसको लर्न करने की ट्रिक मैं बता दूँ आपको। ट्रिक है अरे छी कप मेरे को दे दो, मतलब पेसो जो है वो कहाँ कहाँ इस्तेमाल होता है। पेसो रुपया देख रहे हैं सिंबल कैसा है पेसो का, ऐसे ही है। इस्तेमाल कहाँ कहाँ होता है, अरे छी कप मेरे को दो।
AR से क्या होगा? अर्जेंटीना। सी से क्या होगा? चाइल। फिर सी से क्या होगा? क्यूबा। You से क्या होगा? उरुग्वे। पी से क्या होगा? फिलीपीन। एम से क्या होगा? मैक्सिको। सी से क्या होगा? कोलंबिया। डी से क्या होगा? डोमिनिशियन रिपब्लिक। समझ में आ गया कि अगर ये पूछ ले कोई कि पेसो कहाँ कहाँ इस्तेमाल होता है, तो क्या ट्रिक लर्न करने की ट्रिक क्या रहेगी हमारे पास? अरे छी कप मेको दो, अरे छी कप मेको दो, मेको दो। एम से मैक्सिको, CO से कोलंबिया, DO से डोमिनिशियन रिपब्लिक। अगला क्वेश्चन है, रुपी कहाँ कहाँ इस्तेमाल होता है? रुपया सबको पता है, हम लोग हिंदुस्तान में हैं तो बिल्कुल पता रहेगा कि भैया यहाँ रुपया ही चल रहा है, लेकिन और कहाँ कहाँ इस्तेमाल होता है ये जाननी जरूरी है। ट्रिक कैसे रहेगा? मैन मिस पिक, कोई ऐसी पिक जो मिस कर रहे हो, मैन मिस पिक ट्रिक है इसकी, मैन मिस पिक। इसको उल्टा पढ़ के आते हैं, इधर से शुरू करेंगे। पी से पाकिस्तान, आई से इंडिया सबको पता है, सी से सेलॉन, एस से एम से, सॉरी एम से क्या होगा? मॉरिशस, आई से क्या होगा? इंडोनेशिया, एस से क्या होगा? श्रीलंका, फिर एस से क्या होगा? सेशलेस, फिर एम से क्या होगा? मालदीव, फिर एन से क्या होगा? नेपाल। लर्न करने की ट्रिक क्या रहेगी? मैन मिस पिक, या फिर इसको बोलते थे हो पिक मिस मैन, लेकिन उल्टा हो जाएगा, इसको अच्छा लगेगा इसे मैन मिस पिक। उल्टा शुरू आएंगे, पी से पाकिस्तान, आई से इंडिया, सी से सेलॉन, एम से मॉरिशस, आई से इंडोनेशिया, एस से श्रीलंका, फिर एस से सेशलेस, फिर एम से मालदीव, एन से नेपाल। अगला क्वेश्चन है, कोरोना कहाँ कहाँ इस्तेमाल होता है? क्या है कोरोना? ट्रिक क्या लिखेंगे? सीडी सिंह। कितनी अच्छी ट्रिक है, सीडी सिंह, इसी में पूरा आ जाएगा। सी से क्या होगा? जेच रिपब्लिक, जेच कोरोना। डी से डेनमार्क, दानिश क्रोन, है ना। एस से स्वीडन, स्वीडिश कोरोना। जाहिर सी बात है जहाँ जैसा रहेगा वैसा कोरोना इस्तेमाल होगा। स्वीडन तो स्वीडिश कोरोना रहेगा, आइसलैंड है तो आइसलैंडिक कोरोना होगा, है कि नहीं। एन से नॉर्वे, नॉर्वे का क्या होगा? Norwegian crown. जी से क्या होगा? ग्रीनलैंड, दानिश क्रोन। समझ में आ गया? इसको लर्न करने की ट्रिक ऐसी रहेगी कि कहाँ कहाँ पे कोरोना कहाँ कहाँ इस्तेमाल होता है। सीडी सिंह, सी से सीधे रिपब्लिक, सीजेच कोरोना, डी से डेनमार्क, दानिश क्रोन, एस से स्वीडन में क्या होगा? स्वीडिश क्रोन, आइसलैंड में क्या होगा? आइसलैंडिक क्रोन, नॉर्वे में क्या होगा? नॉर्वेगियन क्रोन, जी से ग्रीनलैंड, ग्रीनलैंड में क्या होगा? दानिश क्रोन। अगला क्वेश्चन है, शिलिंग कहाँ इस्तेमाल होता है? शिलिंग, देखिए आप सिंबल देख रहे हैं शिलिंग का, कितना खूबसूरत सिंबल है।
वहाँ की नोट देखिए आप। ट्रिक क्या रहेगी? कुश्त। कैसे क्या होगा? केन्या में इस्तेमाल होता है। कहाँ शिलिंग कहाँ कहाँ इस्तेमाल होता है? कैसे? केन्या, क्योंकि हमारा ट्रिक क्या है? कुश्त। के से केन्या, you से उगांडा, एस से सोमालिया, टी से तंजानिया। समझ में आ गया? अगर कोई पूछे शिलिंग कहाँ कहाँ इस्तेमाल होता है पूरे वर्ल्ड में, तो क्या बोलोगे? कुश्त। कुश्त बोले तो के से केन्या, you से उगांडा, एस से सोमालिया, टी से तंजानिया। फिर अगर कोई पूछ ले डॉलर कहाँ कहाँ इस्तेमाल होता है, अगला क्वेश्चन है 1040, डॉलर कहाँ कहाँ इस्तेमाल होता है? ट्रिक क्या रहेगी? कैफी यानी कॉफ़ी ताद लाइन कहाँ पे है? शायद यूनाइटेड स्टेट में है। क्या ट्रिक क्या लिखोगे? डॉलर कहाँ कहाँ इस्तेमाल होता है कोई पूछ ले क्या बोलोगे? कैफी कॉफ़ी ताद लाइन। CA से क्या हो जाएगा? कनाडा। FI से क्या हो जाएगा? फिजी। टी से क्या हो जाएगा? ताइवान। ए से क्या हो जाएगा? ऑस्ट्रेलिया में भी डॉलर का इस्तेमाल होता है। जेड से क्या होगा? जिम्बाब्वे। एल से क्या होगा? लिबेरिया। ये कोई दवा का नाम नहीं है, लिबेरिया एक शहर है। एन से NE से न्यूजीलैंड। समझ में आ गया कहाँ कहाँ पे डॉलर इस्तेमाल होता है? कैफी कॉफ़ी ताज लाइन। CA से कनाडा, एक बार फिर से मैं रिपीट कर दे रहा हूँ, CA से कनाडा, FI से फिजी, टी से ताइवान, ए से ऑस्ट्रेलिया, जेड से जिम्बाब्वे, LI से लिबेरिया और NE से न्यूजीलैंड। समझ में आ गया? फिर आया ये क्वेश्चन 1048, दीनार कहाँ कहाँ इस्तेमाल होता है? ट्रिक क्या होगा? Jolly biscuit. क्या? या फिर इसको ऐसे भी करते हैं जॉली बिस्किट। क्या कर दोगे? Jolly biscuit. वो जॉली LLB 2 वाली नहीं, जॉली बिस्किट। क्या होगा? JO से जॉर्डन, LI से लीबिया, B से बहरीन, I से इराक, S से सर्बिया, K से कुवैत, सबको पता है बहुत बड़ा पैसा है कुवैत का, है ना। A से अल्जीरिया, T से तुनिसा। फिर आ जाए पाउंड कहाँ कहाँ इस्तेमाल होता है? ट्रिक क्या लिखोगे? यूके लेस। यूके से क्या होता है सबको पता है, यूनाइटेड किंगडम। एल से लेबनान, ई से इजिप्ट, एस से सीरिया, एस से साउथ सूडान और साउथ गोर्गिया। फिर अगला क्वेश्चन है list of first female India, पहली महिला कौन थी? India's first women president, Bharat की पहली प्रेसिडेंट राष्ट्रपति जिसे बोलते हैं कौन थी? प्रतिभा पाटिल, पता भी है सबको। Indian first women prime minister, Bharat की पहली प्रथम महिला प्रधानमंत्री कौन थी? इंदिरा गांधी। अगला question, India first women governor, India की पहली गवर्नर कौन थी? सरोजनी नायडू। हम बात किसकी कर रहे हैं? फर्स्ट वुमेन की बात कर रहे हैं, यहाँ हम जेंट्स की बात नहीं कर रहे हैं। First woman, Indian first woman IPS officer, सबका नाम है किरण बेदी।
भारत की प्रथम महिला आईपीएस ऑफिसर कौन थी? किरण बेदी। फिर आता है first woman chief minister of state, chief minister of state, Bharat की first woman chief minister of state, state की पहली चीफ मिनिस्टर कौन थी? Sucheta Kripalani. First woman union minister, पहले यूनियन मिनिस्टर सबसे पहली कौन सी महिला यूनियन मिनिस्टर थी? कौन थी? राजकुमारी अमृता कौर। कौन थी? Rajkumari Amrita Kaur. First woman president of INC कौन थी? Annie Besant. First woman जज ऑफ सुप्रीम कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट की पहली प्रथम महिला जज कौन थी? मीरा साहेब फातिमा बीबी। नाम देखिए, Meera Saheb Fatima Bibi. First woman to get Ashoka Chakra, Bharat में सबसे पहले कौन सी महिला थी जिनको अशोक चक्र मिला? कौन थी? Neerja Bhanot. Neerja Bhanot. First Indian women ambassador at UN, Bharat की पहली महिला कौन थी जो एम्बेसडर एट यूएन, यूएन के एम्बेसडर थी कौन थी? Vijay Lakshmi Pandit. First Indian women to get Nobel Prize, Bharat की पहली प्रथम महिला जिसको नोबेल प्राइज मिला, सबसे पहले कौन सी भारत की ऐसी कौन सी महिला है जिसको सबसे पहले नोबेल पुरस्कार मिला? मदर टेरेसा। सबको पता है मदर टेरेसा। फर्स्ट इंडियन, अगला क्वेश्चन है first Indian women to swim across English Channel कौन है? आरती साहा। फर्स्ट, अगला क्वेश्चन है first Indian women to climb Mt Everest, सबसे पहली औरत महिला माउंट एवरेस्ट पे कौन चढ़ी थी? कौन थी? बचेंद्री पाल। क्या? बचेंद्री पाल। जनरल नॉलेज के क्वेश्चन में आता है, बहुत बार आया हुआ है। 1071, first Indian women to become Miss World, India की कौन सी पहली महिला थी जो मिस वर्ल्ड रह चुकी हैं? कौन थी? मिस रीता फरिया। अगला question, first Indian women to climb Mt Everest twice. अब ये तो अभी तक हम लोग क्वेश्चन किए थे कि कौन सी महिला थी जिन्होंने जो फर्स्ट बार चढ़ी थी, लेकिन ये क्वेश्चन क्या है, कौन दो बार चढ़ी? Santosh Yadav. Santosh Yadav. First Indian women to become Miss Universe, first Indian women to become Miss Universe, Miss Universe कौन रह चुकी हैं? Sushmita Sen. First Indian women to get Bharat Ratna, Bharat की ऐसी कौन सी महिला थी जिसको सबसे पहले भारत रत्न मिला? इंदिरा गांधी। ये हमारी प्रथम प्रधानमंत्री भी थी, ये बात सब लोग ध्यान में रखें।
First Indian women to get Jnanpith award कौन थी? Ashapurna Devi. Ashapurna Devi. First Indian women to win WTA title कौन थी? सानिया मिर्जा, नाम सबने सुना है। फर्स्ट अगला क्वेश्चन है, first Indian women airline pilot, सबसे पहले कौन सी महिला थी जो एयरलाइन में पायलट थी? दुर्गा बनर्जी। अगला question, first Indian women to win gold in Asian game, कौन सी ऐसी महिला थी जो सबसे पहले एशियन गेम में गोल्ड जीता था? क्या थी? Kamaljeet Sandhu. First Indian women president of INC कौन थी? Sarojini Naidu. First Indian women to Booker Prize, किसको बुकर प्राइज मिली? अरुंधति रॉय। कौन थी? अरुंधति रॉय। अगला question 1081, first woman musician to get Bharat Ratna, कौन सी औरत थी, कौन सी महिला थी जिसको सबसे पहले म्यूजिशियन के लिए भारत रत्न मिला? कौन थी? MS Subbulakshmi, Mrs Subbulakshmi. First Indian women to get to space, सबसे पहले स्पेस में कौन सी महिला गई? कौन थी? सबने सुना है, कल्पना चावला। फिर आता है लिस्ट ऑफ फर्स्ट मेल। अभी तक तो हम लोगों ने किसकी बात किया? फीमेल की बात की। अब किसकी बात करने जा रहे हैं हम लोग? मेल की। First governor general of India कौन थे? Lord William Bentinck. अगला question, first president of Indian Republic doctor Rajendra Prasad, सबको पता है। फर्स्ट फील्ड मार्शल कौन थी? SFJ Manekshaw, SFJ Manekshaw. First अगला question, first India to get Jnanpith award कौन, किसको मिला था? जी शंकर कुरूप को 1087। First Indian to swim across Indian channel कौन थी? मिहिर सेन। अगला question, first Indian Nobel literature, ये गलत लिखा हुआ है, लिटरेचर रहेगा, कौन थे? Rabindranath Tagore. First Chinese pilgrim to visit India, सबसे पहले चाइनीज इंडिया में कौन आया? Fa Hien, Fa Hien. First Indian pilot कौन थे? JRD Tata. अगला question, first man to climb Mount Everest twice कौन थे? Nawang Gombu, Nawang Gombu. First Indian governor general of independence India C Rajagopalachari, Rajagopalachari. First governor general of India after independence, यहाँ पे क्या है? डिपेंडेंस इंडिया, इंडिपेंडेंट इंडिया था, ये क्या है? आफ्टर इंडिपेंडेंट, कौन थे? Lord Louis Mountbatten.
1094, first commander in chief of free India Gen K.M. Cariappa. First Indian जज of international court of justice कौन थे? डॉक्टर नागेंद्र सिंह। अगला question, first Indian to receive Bharat Ratna award. First Indian to receive Bharat Ratna award, Bharat के से कौन सा पहला भारतीय था जिन्हें भारत रत्न मिला? Doctor S Radhakrishna. अगला question, first Muslim president of Indian Republic doctor Zakir Hussain. First Indian to win Palk Strait Ocean swimming contest कौन थे? Baidyanath. 1999। First president of Indian National Congress WC Banerjee, WC Banerjee होगा। 1100। फर्स्ट इंडियन सबमरीन क्या होती? INS Kaveri, Kaveri नदी है, कावेरी नदी मालूम है ना सबको। फिर आता है अगला question, first Indian scientist to get Nobel Prize. India के कौन से पहले साइंटिस्ट थे जिन्हें नोबेल प्राइज मिला? CV Raman. Physics में इन्होंने कुछ अच्छा किया, मिला। बाकी इस पर तो वीडियो डाली हुई है, देख सकते हैं आप नोबेल प्राइज किस किस को मिला। Indian first chief election commissioner, सबसे पहले इंडिया के सबसे पहले चीफ इलेक्शन कमिश्नर कौन थे? Sukumar Sen. First scientist of India origin to get Nobel Prize in the field of medical science. Medical science में कौन से ऐसे साइंटिस्ट को मिला Nobel prize? Doctor Hargobind Khorana. अगला question, first scientist of India origin to get Nobel Prize in chemistry. Chemistry के उसमें किसको मिला सबसे पहले? वेंकटारमन रामकृष्ण। अगला question, first Indian born to get Nobel Prize in peace, किसको शांति के लिए मिला? कैलाश सत्यार्थी। अगला question, first sport person to get Bharat Ratna, कौन सा पहला स्पोर्ट पर्सन था जिसे भारत रत्न मिला? सचिन तेंदुलकर। नाम तो सुना होगा, सचिन का बल्ला भी बहुत मशहूर रहा है अपने ज़माने में, अभी भी ये लोग याद करते हैं, मैं तो फैन हूँ उनका। 1107। First to reach South Pole, सबसे पहले साउथ पोल पे कौन पहुंचा? विजय कुमार दास। अगला question, first chief minister to die in office, कौन सा ऐसा चीफ मिनिस्टर थे जो ऑफिस में ही उनका देहांत हो गया? CN Annadurai, Tamil Nadu में। First Indian south film Alam Ara directed by, सबको पता है इंडिया की पहली फिल्म थी जिसमें आवाज़ आ रही थी। उससे पहले क्या थी? साउंडलेस मूवी हुआ करती थी, लेकिन अलम आरा जब मूवी आई है तो उसमें क्या थी? आवाज़ आना स्टार्ट हुआ। लोगों ने पहले तो देखकर ऑब्जर्व करते थे, जेस्चर करते थे, साइन को देख के क्या बोला, लेकिन अलम आरा आई तो किसमें था? साउंड था। कौन थे इसके डायरेक्टर? कौन थे भैया? अर्देशीर ईरानी, मोमन नहीं है, Ardeshir Irani. First indigenously made colour film कौन थे? Kisan Kanya, directed by Moti B, Modi भी नहीं Moti B. First banned film India, India में कौन सी ऐसी पहली फिल्म थी जो बैन हो गई? नील अक्षर नीचे, नील अक्षर नीचे। अगला question, first post office open India, सबको पता है, कौन नहीं जानना चाहेगा कि इंडिया में पोस्ट ऑफिस सबसे पहले कहाँ खुली और कब खुली? कोलकाता में 1727 में। First chief justice of India justice Hiralal J Kania. First Indian to win Stalin award, Stalin award किसको मिला था? सैफुद्दीन खिचलू, नाम सुनिए आप, Saifuddin Kitchlew. First education minister of independent India Maulana Abul Kalam Azad, education minister थे। First prime minister of independent India Pandit Jawaharlal Nehru. अगला question, first home minister of independent India Sardar Vallabh Bhai Patel. First vice president of independent India doctor S Radhakrishna. अगला question, first large scale atomic reactor of India Apsara, नाम है first large scale atomic reactor of India Apsara. First aircraft carrier Indian ship INS Vikrant. First scientist of India origin to get Nobel prize in the field of physics, कौन से ऐसे साइंटिस्ट थे जिनको नोबेल प्राइज मिला फिजिक्स की फील्ड में? Subrahmanyan Chandrasekhar. India first university, India की पहली यूनिवर्सिटी कौन थी? नालंदा। कहाँ पे है? नालंदा डिस्ट्रिक्ट बिहार में। सबसे इंडिया की पहली यूनिवर्सिटी है, सोचिए नालंदा डिस्ट्रिक्ट, नालंदा एक डिस्ट्रिक्ट है उसे बोलते हैं नालंदा, चूंकि वो नालंदा यूनिवर्सिटी जो है वो नालंदा डिस्ट्रिक्ट में है बिहार में, इसीलिए उसका नाम लिखा गया है Nalanda university. First Sikh president of India Giani Zail Singh. First India to climb Mount Everest without oxygen cylinder, क्या बात है। इंडिया का कौन सा ऐसा आदमी था जो माउंट एवरेस्ट पे बिना ऑक्सीजन सिलेंडर के चढ़ गए? शेरपा फू डोरजी, नाम भी तो है यार, शेरपा फू डोरजी। अगला question, first medium range missile, medium range missile कौन सी? पहली Agni. First person to get Paramvir Chakra award सबसे पहले किसको मिला? मेजर सोमनाथ शर्मा को, मेजर सोमनाथ शर्मा को। First Muslim president of INC Badruddin Tyabji, Badruddin Tyabji. First Indian prime minister to lose an election Indira Gandhi. First speaker of Lok Sabha, Lok Sabha की पहली स्पीकर कौन थी? GV Mavalankar. First Indian receipt of Oscar award किसको मिला? Bhanu Athaiya. First finance minister of India Raj Shanmukham Chetty. First India to win Magsaysay award किसको मिला? Acharya Vinoba Bhave. Indian first open university, India की पहली यूनिवर्सिटी कौन थी ओपन हुई? Andhra Pradesh open university. India first open university कौन थी? Andhra Pradesh open university. जाहिर सी बात है आंध्र प्रदेश में। First president of India to die in office, पहले First president of India to die in office, Bharat के कौन से ऐसे प्रेसिडेंट थे जिनकी ऑफिस में ही डेथ हुई? Doctor Zakir Hussain. First British prime minister to visit India, Bharat में सबसे पहले ब्रिटिश का प्राइम मिनिस्टर इंडिया कब आया था? कौन आया था? Harold MC Milne. First Indian space tourist Santosh Garg. First Indian to reach South Pole Col I K Bajaj. First atomic submarine of India NC Chakra. First Asian game organise, सबसे पहले एशियन गेम कहाँ ऑर्गेनाइज किया गया? दिल्ली में। अगला question, first American president to visit India, American कौन था जो प्रेसिडेंट था जो सबसे पहले इंडिया में आया था? Dwight David Eisenhower. अगला question, first Indian cosmonaut Rakesh Sharma. First Indian prime minister to resign from office, कौन से ऐसे प्राइम मिनिस्टर थे इंडिया के जिन्होंने ऑफिस में रिजाइन कर दिया था? कहाँ से? Morarji Desai. First Indian author to win Anderson award किसको मिला था? रस्किन बॉन्ड को। अगला question, first Indian nuclear centre कहाँ है? Tarapur. Tarapur. First foreign recipient of Bharat Ratna, कौन सा ऐसा फॉरेनर था जिस फॉरेनर को भारत रत्न मिला है? खान अब्दुल गफ्फार खान। अगला question, first Indian recipient of Nobel prize in economics, economics में किसको मिला था? Doctor Amartya Sen. First test tube baby of India, India first test tube baby of India कौन है? Indra. First Indian to reach Antarctica कौन थे? LT Ramcharan. अगला question, first deputy prime minister of India Sardar Vallabh Bhai Patel. अगला question, first Indian to win world billiards trophy Wilson John. अगला question, first law minister of India, India के पहले लॉ मिनिस्टर कौन थे? BR Ambedkar. अगला question, first Asian city to host Olympic, Olympic की मेजबानी करने वाला पहला एशियाई शहर कौन सा है? सबको पता है, टोक्यो, जापान। कब हुआ? 1964। First blind person to conquer the Everest, Everest पर विजय प्राप्त करने वाला पहला ब्लाइंड व्यक्ति कौन था? एरिक वेमेयर, कहाँ का? USA, 2001। अगला question, first cricket club founded in, पहला क्रिकेट क्लब कहाँ हुआ? क्रिकेट क्लब की स्थापना कहाँ हुई, कब हुआ? इंग्लैंड के, कहाँ हुआ? इंग्लैंड के हैम्बल्डन में हुई। कहाँ हुई? इंग्लैंड के हैम्बल्डन में। अगला question, first country to print book, पुस्तकें छापने वाला पहला देश। जब अखबार का बोले तो पेज का इस्तेमाल यानी रद्दी का इस्तेमाल सबसे पहले कहाँ हुआ? पेपर की अखबार किसने खोज किसने की? कागज की, चीन ने। तो सबसे पहले बुक कौन छापेगा? चीन छापेगा। समझ में आया? First country to print book. जब पेज उसके पास है, बुक उसके पास, कॉपी उसके पास है, कागज उसके पास है, तो छापेगा कौन? यानी कौन पुस्तकें छापने वाला पहला देश? चीन। और ये भी बोले कि कागज का आविष्कार कहाँ हुआ था, तो भी चीन। First country to issue paper currency, कागजी मुद्रा यानी पेपर करेंसी जो हम लोग नोट इस्तेमाल कर रहे हैं, सबसे पहले कहाँ हुआ? चीन में। क्योंकि सबसे पहले कागज कहाँ हुआ? चीन में। तो बुक कौन छापेगा? चीन छापेगा। नोट कौन छापेगा कागज की? चीन छापेगा। First country to start civil service competition, सबको मालूम है सिविल सेवा प्रतियोगिता शुरू करने वाला पहला देश चीन। First country to make education compulsory, शिक्षा अनिवार्य करने वाला पहला देश Persia. First country to win world cup football, विश्व कप फुटबॉल जीतने वाला पहला देश Uruguay, Uruguay. First country to make a constitution, संविधान बनाने वाला पहला देश USA, United State of America. First country to organise NAM summit, NAM शिखर सम्मेलन आयोजित करने वाला पहला देश बेलग्रेड। क्या है? Belgrade. First country to send human to moon, US human to moon. First country to send human to moon, चंद्रमा पर मानव भेजने वाला पहला देश USA। First country to launch satellite into space, अंतरिक्ष में उपग्रह प्रक्षेपित करने वाला पहला देश कौन सा है? रसिया। क्या है? रसिया यानी रूस। First country to host modern Olympic, आधुनिक ओलंपिक की मेजबानी करने वाला पहला देश Greece. First country to launch radio telescope, radio telescope satellite को अंतरिक्ष में प्रक्षेपित करने वाला पहला देश कौन सा है? Japan. First athlete disqualified at Olympic for drug use, नशीली दवाओं के प्रयोग के लिए ओलंपिक में अयोग्य घोषित पहला एथलीट कौन था? हंस गुनार। कौन था? हंस गुनार लिजनेवाल, मेक्सिको ओलंपिक में 1968 में। First European to visit China, पहला चीन का दौरा करने वाला पहला यूरोपीय मार्को पोलो। नाम सुना होगा, मार्को पोलो, निकोलो पोलो, दो थे ना, मार्को पोलो निकोलो पोलो। चीन का दौरा करने वाला पहला यूरोपीय मार्को पोलो। गाड़ियां भी चल रही हैं। First man to climb Mount Everest, Mount Everest पर चढ़ने वाला पहला आदमी कौन था? तेंजिंग नॉर्गे एंड और एडमंड हिलेरी। कब चढ़े थे? 1953 में। First man to reach North Pole, उत्तरी ध्रुव तक पहुंचने वाला पहला आदमी रॉबर्ट पियर। अगला question, first man to reach South Pole, South Pole पे अभी हम लोग नॉर्थ पोल की बात की, अब साउथ पोल पे चढ़ने वाला, दक्षिण ध्रुव पर पहुंचने वाला पहला आदमी रोनाल्ड अमुंडसेन। अगला question, first man to fly, aeroplane उड़ाने वाला, सबने नहीं जानते क्या? पहला आदमी राइट ब्रदर्स, दो भाई थे।
First man to sail around the world, दुनिया भर में जल यात्रा वाला पहला आदमी फर्डिनेंड मैगलन। अगला question, first man to set foot on the moon, चंद्रमा पर पैर स्थापित करने वाला पहला आदमी नील आर्मस्ट्रांग। अगला question, first man to go to the space, अंतरिक्ष में जाने वाला पहला आदमी मेजर यूरी गॉगरिन। अगला question, first man to draw the map of earth, पृथ्वी के नक्शे को खींचने वाला पहला आदमी, नाम जानना बहुत जरूरी है, Ernest Mender, Ernest Mender. First man to compile encyclopedia, encyclopedia को संकलित करने वाला पहला आदमी एस फोसिस, एस फोसिस। अगला question, first man to win Nobel Prize in literature, साहित्य में नोबेल पुरस्कार जीतने वाला पहला आदमी रेने एफे और सिल्टने। First man to win Nobel Prize in peace, शांति में नोबेल पुरस्कार जीतने वाला पहला आदमी जीन एफ डुनेट और फ्रेडरिक पेरी। अगला question, first man to win Nobel Prize in physics, physics में किसको सबसे फिजिक्स में नोबेल पुरस्कार जीतने वाला पहला आदमी WK क्या है, WK Röntgen. अगला question, first man to win Nobel Prize in chemistry, chemistry में सबसे किसको मिला, रसायन विज्ञान में नोबेल पुरस्कार जीतने वाला पहला व्यक्ति J H Winthrop, J H Winthrop. First man to win Nobel Prize in medicine, medical में नोबेल पुरस्कार जीतने वाला पहला आदमी A E von Weining. First man to win Nobel Prize in economics, economy अर्थशास्त्र में नोबेल पुरस्कार जीतने वाला पहला आदमी रेंजर फिश और जॉन टिनबर्गेन। अगला question, first man to sail around the world alone, दुनिया में अकेले घूमने वाला आदमी पहला आदमी जोशुआ स्लोकम, जोशुआ स्लोकम पहला अकेला ही घूम रहा था। First man tourist in space, अंतरिक्ष में पहला मानव पर्यटक कौन था? Dennis Tito, Dennis Tito. First man to have climb Mount Everest, पहले आदमी ने माउंट एवरेस्ट पर दो बार चढ़ाई की, कौन है? नवाब गोम्बू, नवाब गंगू सबको पता है, नवाब गंगू, नवाब गंगू बोलते हैं उसको। First man Oscar winner for the best actor, सर्वश्रेष्ठ अभिनेता के लिए प्रथम मैन ऑस्कर विजेता एमिल जेनिंग्स, 1928 में मिला था इनको। First man to win Tour de France, Tour de France जीतने वाला पहला आदमी मैरिस गॉरिन 1903 में। फर्स्ट मैन बॉक्सिंग चैंपियन, प्रथम मैन मुक्केबाजी में चैंपियन कौन था? Tim Hayer, Tim Hayer, Tim Hayer बोलते हैं इसको, 1841 में। फर्स्ट मैन चेस चैंपियन कौन था? प्रथम मैन शतरंज का खिलाड़ी जिसे खेलते हैं हम लोग, है ना, चैंपियन कौन थे? विलियम स्टीनिज 1886 में। अगला question, first man to walk in space, अंतरिक्ष में चलने वाला पहला आदमी अलेक्सई अर्कोवोच लियोनोव 1965 में। अगला question, first man heart transplant was, पहला मैन हार्ट ट्रांसप्लांट कहाँ हुआ, बदला गया कहाँ, किसके द्वारा, परफॉर्म बाय किसके द्वारा किया गया? क्रिश्चियन बर्नार्ड। कब बदला गया? 1967 में। किसके द्वारा बदला गया था? क्रिश्चियन बर्नार्ड का द्वारा किया गया था, ठीक है, डॉक्टर थे वो। First man heart transplant received, प्रथम मैन हार्ट ट्रांसप्लांट प्राप्तकर्ता कौन थे? वो तो दिए, वो तो उन्होंने चेंज किया था, लिया कौन था? लुई वास्केस्की 1967 में। First man to fly solo non stop across the Atlantic, पहला आदमी अटलांटिक में एकल नॉन स्टॉप, अकेला नॉन स्टॉप उड़ान भरने के लिए कौन था? चार्ल्स लिंडबर्ग 1927 में। First man to swim across the English, अंग्रेजी चैनल में तैरने वाला पहला आदमी मैथ्यू बेब 1875 में। First man to fly solo non stop around the world in balloon, balloon में दुनिया भर में अकेला नॉन स्टॉप उड़ान भरने वाला पहला आदमी स्टीव फॉसेट यूएस के थे, 2002 की बात है अभी। First man to cross the Pacific Ocean hot air balloon, पहला आदमी गर्म हवा के गुब्बारे में प्रशांत महासागर के पार करने के लिए बने, कौन है वो भैया? पहला आदमी गर्म हवा के गुब्बारे में प्रशांत महासागर को पार करने के लिए बने कौन है भैया? इनका नाम है बेन। कौन है ये? बेन है ये। First movie in the world, दुनिया में पहली फिल्म the jazz singer, कौन थे? जैज सिंगर 1927 में, है ना। Parkinson's disease was first described by, प्रथम पार्किंसंस रोग का पहली बार वर्णन किसने किया या किया गया, कब किया गया था? जेम्स पार्किंसन ने किया, जेम्स पार्किंसंस ने किया था, ब्रिटिश के न्यूरोलॉजिस्ट थे, 1817 में किया था इन्होंने, अपने नाम पर ही उसका नाम दिया है। First religion of the world, दुनिया का पहला धर्म संतोष धर्म, कौन सा है? संतोष धर्म। अगला question, first receipt of a permanent artificial heart, एक अस्थायी कृत्रिम हृदय का पहला प्राप्तकर्ता कौन था? बॉर्नी क्लार्क। कब थे? 1982 में।